बागपत के छप्रोली में आयोजित अजीत सिंग की सरधांजली सभा और जैन चोधरी की रसम पगड़ी कारिकरम में बड़ी संख्या में खाप चोध्यों ने और रालोद के कई नेताओं ने भाग लिया और जैन चोधरी को पगड़ी बांधी बागपत और आसपास के कई जनपदों के लोग इस प्रोग्राम में आयोए थे और सभी ने जयान चोधरी को विधिवत रूप से पगड़ी बांधी और चोधरी प्रिवार की उपाधी दी चोधरी चरंसिंग की विरासत की पगड़ी जयान चोधरी के सर सजते ही अब उन्हें एक नया नाम भी दे दिया गया है चोधरी प्रिवार के उत्राधीकारी के रूम में मन से इसकी घोशना की गई जैन चोधरी की जगे अब चोधरी जैन्त उनका नाम होगा जिस तरह से उनके बाबा चोधरी चरण सिंग या पिता चोधरी अजे सिंग कही जाते थे अब जैन चोधरी का नाम भी चोधरी जैन्त बोला जाएगा चपरोली में आजूतिस कारेकरम को लेकर जन्ता में काफी उत्साह देखने को मिला बडोज से लेकर चपरोली तक कई जगों पर भंडारे लगाये गए थे और ग्रामिनों को रोक रोक कर प्रसाद वित्रित किया जा रहा था कई जगों पर ब्रह्म भोज की भी विवस्ता की गई थी इस प्रोग्राम ने एक बार फिर से चोद्रि प्रिवार से चपरोली के अटूट रिस्तों की तस्वीर पेस की बडोज से चपरोली तक पूरी रोड चाम थी वहीं इंट्रकोलीज का मैदान छोटा पड़ गया यहां उम्री भीर ने जाहिर कर दिया कि चपरोली एक बार फिर से इत्यास लिखने को तियार है